अरे मोधी जी ये क्या है ये क्या तमासा लगा रखा है तुमने जी कहा पर आटो रिक्सा में सबजी की दुकान खोली है मैंने ये तमासा कहा हो गया अरे भई मोदी जी आपका हाटो रिक्सा सवारी पर पास है ना कि सब्जी की तुकान पर पास है इसमें आप सिर्फ सवारी इदर से उधर डो सकती हो ना कि सब्जी लात के बेश सकती हो मैं तुम्हारा चालान काटूंगा या ऐसा करो वो फूल गोबी रखा है जो बड़ा वाला वो एक गोबी दे दो मुझे अखलेज जी गोबी देने से क्या होगा आम मेरा चालान नहीं काटोगे आम बने ही मेरा चालान काटो फूल गोबी तो मैं कभी नहीं दूँगा आपको हाँ आम मुझसे पैसे दे के खरीज सकते हैं फूल गोबी अरे भई पैसे दे करी मांग रहा हूँ पैसे दूँगा मैं आपको एक फूल को भी लाओ चालान तो मैं काटूंगा ही काटूंगा अलग तुम्हें क्या लगा रिस्बत उस्बत में मैं फूल को भी मांग रहा हूँ अरे अकलेस जी क्यों परेसान करते हो मोदी जी को आराम से सबजी बेचने कुना दो अभी जल्दी में उन्होंने अपना आटोरिक्सा खरीदा आये और उसमें सबजी का फ्रेम तयार करवाया आये पीछे सबजी रखने के लिए और आप बेफालतूं में चालान पे पैसे खर्च करवाओगे उनके बिचारे बहुत कम रेट में सबजी बेच रहा है अभी मैंने भिंदी लिए आगकलो मंदी से भी कम रेट में इन्होंने मुझे दीए अरे बही इंसानियत अलग चीज है नियम अलग चीज है अरे अभी इनका आटोरिक्सा सबारी ढोने के लिए पास है इन्हें सबजी ढोने का पास बनबाना पड़ेगा तो बनबा लेंगे पास बनबा लेंगे मुधी जी आप थोड़ा टैम तो दीजी उन्हें अरे तुम बीज में बहुत बोल ले हो बई तुमें इतना जादा पुरा लग रहा है तुम दे दो चालान का पैसा दो तुम निकालो चालान का पैसा अरे बही मुधी जी मूली क्या रैट बेच रहे हो मूली का रैट बताना जरा देखो राहूल अभी तो मैंने ये नया नया सबजी बेचना चालू किया है नया आटो रिक्सा लिया है समझे अभी तो मैं सबजी सस्ती बेच रहा हूँ इसलिए सस्ती मिल जाती है मुझे सबजी और फ्रेस्ताजी सबजी होती इसलिए सस्ती बेच रहा हूँ अरे भई मोधी जी अब आप जाओ अब मैं आपका चालान बिलकुल नहीं काटूंगा अरे आप तो इतनी सस्ती सबजी बेच रहे हो मैं आपका चालान बिलकुल नहीं काटूंगा और भाई लोगो वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो